हेलो फ्रेंड्स मेरे इस यूट्यूब चानल पोटेंचल जी को सस्क्राइब करें और बल आइकन को भी प्रेस करें जिससे की मेरी लैटेस्ट वीडियो के नोटिविकेशन आपको टाइम पर मिलते रहें तो फ्रेंड्स आप मेरे को यहां पर भी फोलो कर सकते हैं, आप मेरे को अनकैडमी पर फोलो कर सकते हैं, मेरे नाम नरित कुमार से, आप मेरे को इंस्टाग्राम पर फोलो कर सकते हैं, मेरे इंस्टाग्राम का हैंडल नेम है Potential G9, आप मेरे Facebook पेज को भी लाइक कर सकते हैं, Facebook Facebook page मेरा potential G नाम से और यह मेरी Facebook ID ए तो आप मेरे को Facebook ID पर भी request send कर सकते हैं means आप मेरे को unacademy पर Instagram पर मेरे Facebook पेज पर और Facebook ID पर भी मेरे को follow कर सकते हैं तो तो चलिए अब करते हैं आज का question और आज का question हमारा कुछ इस तरीके से है आज भी हम यहाँ पे आईजिंग मॉडल के उपर question करेंगे और इससे पहले वाली वीडियो में भी मैंने आपको आईजिंग मॉडल के उपर 3-4 question करा दिये हैं तो आप जाकर भी उन questions को देख सकते हैं उन सभी के link मैंने description box में दे दियें तो friends question कुछ इस तरीके से है आज का consider a three springs at vertices of a triangle which interact with each other with a ferromagnetic icing interaction of strength J तो ता partition function of the system at temperature T is given by option A, option B, option C and option D और friends यह जो हमारा question है यह question हमारा June 2015 में आया हुआ question है आपको पता हुआ इस question के बारे में यह question हमारा CSIR net June 2015 में आ चुका है तो friends एक बार question आपको repeat कर देता हूँ यहाँ पर हमारे पास तीन icing spin है जो की एक triangle कर vertex पर रख्य हुई है और हमको इस system के लिए partition function find out करना है तो आईए question बहुत easy है इसको solve करते हैं तो friends इस question को solve करने के लिए हम क्या करते हैं पहले एक triangle बना लेते हैं तो यह हमारे पास एक triangle है मेरे को triangle बनाना आता है तो हम इसी को हम triangle बोलते हैं ठेंगृ हो ते आपको पता ना नो होता बता देता हूं यह हमारे पास यह हमारे पास हो जायेगा s1 तो ये हमको यहाँ पर दिया हुआ है आईजेन changing spin हमको यहाँ पर दी वही है और कॉन-कॉन से spin हमारे पास तो हमारे पास है S1 हमारे पास है S2 और हमारे पास है S3 और ये spin हमारी एक triangle के vortex पर खेवी है अब friends मैंने आपको बताया था हम यहाँ पर क्या लेते हैं हम यहाँ पर interaction लेते हैं तो interaction between nearest neighbor तो यहाँ पर हम देखते हैं कि हमारे nearest neighbor क्या है तो friends अगर मैं यहाँ पर इसको A माल लेता हूँ इसकी sides को यह side भी A है यह side भी A है तो हमारे पास यहाँ पर कितने तरीके के इंट्रेक्शन है, तो आप देख सकते हैं, अगर मैं आपको इंट्रेक्शन दिखा हूं, तो एक इंट्रेक्शन मेरा S1 और S2 के बीच में हो रहा है, और एक इंट्रेक्शन मेरा S1 और S3 के बीच में हो रहा है, इसी तरीके से एक इ interaction है वो हमारे पास कुछ इस तरीके से हैं S1 और S2 के बीच में हो रहा है फिर हमारे पास friends यहां पर S1 और S3 के बीच में हो रहा है और फिर हमारे पास S2 और S3 के बीच में हो रहा है अब friends आपके दिमाज में एक question और भी आएगा कि sir हम इसको reverse में भी लिख सकते हैं means s2 s1 लिख सकते हैं हम s3 s1 लिख सकते हैं और हम s3 s2 लिख सकते हैं बिल्कुल लिख सकते हो लेकिन friends मैंने आपको अगर आपने मेरा icing model वाला chapter देखा है मतलब सबसे पहला वाला वीडियो उसमें मैंने exchange energy के बारे में बताया था तो friends हम यहाँ पर देखो से मेरे पास क्या बचेगा s1 s2 बचेगा इसी तरीके से मेरे पास s1 s3 बचेगा और इसी तरीके से मेरे पास s2 s3 बचेगा तो friends हमारा पास जो यहाँ पर instruction energy आएगी वो किस तरीके से आएगी तो मैं आपको बता दू अब जो हमारे पास interaction energy होगी वो हमारे पास कुछ step की होगी? interaction energy तो interaction energy का फॉर्मुला बना वो हमारे पास क्या बना? तो वो हमारे पास बना friends, E is equal to minus का J और यह हमारे पास बचा S1, S2, यह फॉर्मुला बनेगा हमारे पास S2, S3 और plus फिर बनेगा हमारे पास S3, S1 तो यह हमारे पास क्या बना? interaction energy का फॉर्मुला तो यह हमारे पास फॉर्मुला होता है अब friends, हमारे पास क्या होता है? partition function, तो हम सब जानते हैं कि partition function का फॉर्मुला क्या होता है तो partition function होता है, हमारे पास Z, यह होगा हमारे पास G, I, यानि कि degeneracy e की power minus k beta e i तो friends इस तरीके से यह हमारे पास है अब हमको देखो question में हमारे पास e i आ रहा है और यहाँ पर i हमारे पास है यह अब friends हम क्या करेंगे हम यहाँ पे e की value calculate करेंगे कि e की कितनी कितनी value है तो अब हम क्या करते हैं आप देखो यहाँ पर s1, s2, s2, s3 और s3, s1 आ रहा है तो friends अब हम क्या करेंगे एक table बना लेंगे अब हम इस table को ऐसे बनाएंगे जैसे friends आपके पास क्या होते हैं आपने binary number system बढ़ा होगा तो binary number system में अगर आपके पास a, b, c, 3 gate होते हैं 3 input gate देते हैं तो आप किस तरीके से table बनाते हो आप बनाते हो 110 करके है ना ऐसे करके table बनती है तो वही चीज हम यहाँ पर follow करेंगे तो friends suppose करो यह मेरे पास से s1, यह मेरे पास से s2, यह मेरे पास से s3 अब friends इसका जो product आएगा हम यहाँ पर इसको लिखते हैं तो इसकी जो table बनेगी वो कुछ इस type से बनेगी तो friends यह होगा मेरे पास s1, s2, plus यह होगा मेरे पास s2, s3, plus यह होगा मेरे पास s3, s1 अब friends यह हमारे पास आएगा, इस तरीके सम इसको यहाँ पर लिख लेते हैं अब friends इसका total sum होगा, हम यहाँ पर लिख लेते हैं, इसका total sum, तो total sum को हम यहाँ पर लिख लेंगे तो यह हमारे पास आएगा इसका sum और friends sum करने के बाद हमारे पास क्या बचेगा last में e is equal to minus का j अब friends देखो यह चीज हमारी same चल लिए तो मैं यहाँ पे इसको sum ही लिख देता हूँ क्योंकि यह हमारे पास sum होगा है ना तो बात आप समझ जाना कि यहाँ पे हमारे पास sum आ गया चलो friends अब हम यहाँ पे इसकी table बनाते हैं एक सुन्दर सी table हम यहाँ पे draw करेंगे I think आपको चीज़े समझ में आएंगी तो यह हमारे पास अब friends यहाँ पर हम value लिखते हैं कुछ इस तरीके से तो यह friends हमारे पास होगा serial number तो यह हमारे पास first serial number होगा तो इसके लिए हम यहाँ पे line बना लेते हैं first serial number के लिए इस तरीके से जाएगे हमारे पास first serial number फिर होगा हमारे पास two तो two के लिए line बना लेते हैं यह हमारे पास two आएगा इसे तरीके से friends हमारे पास 3 आएगा serial number तो हम 3 बना लेते हैं फिर friends हमारे पास 4 आएगा फिर हम 4 के लिए बना लेते हैं इस तरीके से यह आएगा फिर friends हम यहाँ पर 5 बना लेते हैं तो 5 के लिए इस तरीके से हो जाएगा फिर हमारे पास friends 6 आएगा तो हम 6 को बना लेते हैं देखो हमाँ आपको counting भी सिखा रहा हूँ फिर हमारे पास 7 आएगा तो हम यहाँ पे 7 बना सकते हो लास्ट में friends हमारे पास 8 आजाएगा हम यहाँ पे 8 बना सकते हैं इस तरीके से अब आपे हम यहाँ है पर इसमें के स setzt करेंगे तो आपको पता है किinaire और अंटी पृष्ट होगी तो पैल्लर के लिए प्लस वन लेंगे और अंटी पैल्लर के लिए प्लां प Tou सब soi सबसे पहले करते हैं कि हमारे सब सबसे कैसी यह आपको मैं नबाया तरो रेंगे फिर माइनस फिर माइननस वन फिर माइनस मऔर हम पास वन फिर माइनस वन फिर वन फिर माइनस वन इस तरीके से बन जाएगा फिर हम दो दो करके लेते हैं जिरो जीरो जिरो जिरो डबल वन दो इस तरीके दर ये रvention ये बहन ये माइनस वन ये माइनस वन फिर फिर वन ये माइनस वन और ये depends on फिर झाय करता हैन्त है चार 4 ये बनाते हैं यहाँ पर阪्स सेख Изट यहां पर put करेंगे तो देखो friends अब अगर यहां पर क्या हो रहा है S1, S2 का product है यहां पर S2, S3 का product है वो यहां पर S3, S1 का product है तो friend S2, S1 का product करेंगे तो plus का one आएगा इसी तरीके से हम इसका product करेंगे तो plus का one आएगा इसका product करेंगे तो plus का one आएगा और friend इन तिनों का sum कितना होगा 3 तो यह हमारे पास sum आ गया 3 इसी तरी इसका product करेंगे हमारे पास plus का one आएगा इसका करेंगे minus का one आएगा इसका करेंगे minus का one आएगा अब देखो friends यह वाला one यह वाला हमारा cancel हो जाएगा क का one क्यों क्यों कि आप इस्से हमारा यह कैंसे लूगिया बहुत बढ़िए फिर आप प्रेंगे फ्रेंट्स यह म मर यंदो का बढ़िया फिर आ己 PAS QANG할 Discord आएगा फिर अमारे पास मैञुद का बाए बहुत बढ़िया अब करेंगे फ्रेंट्स तो हमारे पास प्लस का 1 आएगा फिर हमारे पास माइनस का 1 आएगा तो अब हमारे पास क्या आजाएगा फ्रेंड तो आप देख सकते हो अब भी हमारे पास माइनस का 1 आएगा इससे हमारा ये कैंसिल हो गया अब फ्रेंड हम दुवारा करेंगे तो हमारे पास minus का 1 आएगा फिर हमारे पास minus का 1 आएगा फिर plus का 1 आएगा अब friend इससे हम इसको cancel करेंगे तो अब फिर minus का 1 आजाएगा बहुत बढ़िया अब हम इसका करेंगे तो 1 आएगा फिर हमारे पास minus का 1 आया फिर minus का 1 आया तो अब friend देखो इससे हमारा ये cancel हो जाएगा फिर हमार minus का 1 बच्चा बहुत बढ़िया अब last में हमारे पास देखो friends यह हमारा 1 आएगा क्योंकि इसका और इसका product 1 होगा इसका और इसका product फिर बना हो जाएगा और फिर इसका 1 हो जाएगा तो यहाँ पर हमारे पास कितना आगिया? 3 आगिया तो friends यह हमारे पास sum आ गया अब last वाले step में क्या करना है तो friends हमको यहाँ पे देखो minus के j से इसको multiply करना है minus का j multiply हो रहा है किसके sum के साथ तो हम यहाँ पे क्या करेंगे तो friends यह मेरे पास हो जाएगा minus का 3j आ जाएगा फिर आपका यह plus का j हो जाएगा क्यों हम यहाँ पे minus से multiply कर रहे है फिर plus का j हो जाएगा फिर plus का j हो जाएगा फिर plus का j हो जाएगा फिर plus का j आएगा फिर plus का j आएगा और minus का last में 3j आ जाएगा इस तरीके से हम यहाँ पर इसको कर सकते हैं तो आपने देखा minus का 3j j j j तो friends हमारे पास यहाँ पर आप देखो किती तरीके की energy आ रही है तो अगर मैं आपको बताऊँ तो यहाँ पर friends हमारे पास देखो यह मेरे पास एक energy माइनस का 3J है और एक energy मेरे पास माइनस का 3J तो दो energy तो मेरे पास माइनस का 3J आ रही है और बाकी की कितनी energy बची 6 और 6 energy भी मेरे पास कितनी है J यानि कि 2 level आपके देखो कितनी energy level आए आपके पास यहाँ पर 8 energy level है 8 energy level में से 2 energy level आपके पास minus के 3 J के हैं और 6 energy level आपके पास J level के हैं तो इस तरीके से तो friend इसका मतलब क्या हुआ, कि आपके पास दो तरीके की energy है, हम यहाँ पे मानते हैं, first energy हमारे पास कौन सी है, जिसकी energy minus क 3J है, और friend second energy हमारे पास कौन सी है, जिसकी energy हमारे पास केवल J है अब जो हमारे पास friends even है जिसकी energy minus का 3j कितने level है तो यह हमारे पास 2 level के लिए है और j energy हमारे पास किती level में distribute है तो friend j हमारे पास 6 level है मतलब 6 level की energy j है और 2 level की energy minus का 3j है इस तरीके से अब friends हम जानते हैं कि जो हमारा partition function था वो क्या था तो हमारा partition function था वो था z is equal to sigma यहां पर था हमारे पास g i e की power minus के बीटा e i यही तो था friends हमारे पास अब यहां पर i की value कहां से कहां तक जा रही है तो i की value 1 से 2 जा रही है क्योंकि देखो यह हमारे पास 1 है यह हमारे पास 2 है तो friends हम में इसको जब expand करूँगा तो मेरे पास कितना आ जाएगा e1 g1 e की power minus के बीटा e1 और plus फिर आ जाएगा मेरे पास g2 e की power minus के बीटा e2 तो यह चीज़े आ गई है अब friends हमारे पास z is equal to अब देखो g1 कितना है तो g1 की value मेरे पास 2 है और e की power मेरे पास कितना है minus के बीटा और e1 की value कितनी है minus का 3 j plus अब मेरे पास है friend g2 g2 की value कितनी है 6 e की power minus के बीटा और यह मेरे पास कितना हो जाएगा j तो हमने यहाँ पे put कर दिया जे इस तरीके से तो friend Z is equal to कितना आ गया 2E की पावर यह हमारे पास हो गया बीटा जे 3 बीटा जे तो हम इसको 3 बीटा जे लिखेंगे क्योंकि माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और प्लस फिर हमारे पास है 6E की पावर माइनस के बीटा जे तो यार इस तरीके से न हमारे पास क्या आगया? पार्टिशन फंक्शन आगया बढ़या वाला मज़े दार एकदम मक्खन वाला पार्टिशन फंक्शन है तो आपने क्या देखा? तो friends हमारे पास पार्टिशन फंक्शन निकल के आया वा आया Z is equal to 2 E की पावर 3 बीटा जे और प्लस फिर आया 6 E की पावर माइनस के बीटा जे तो friends यह हमारे पास है इस कोस्टन का आंसर अब हम चेक करते हैं कि कौनसा ऐसा कोस्टन है जिसका यह आंसर है तो ऐसा कौनसा आप्शन है? तो हम यहाँ पर option चेक कर लेता है तो देखो friends पहला यह option हमारा क्या है correct है तो यह हमारे पास आ रहा है 2 E की पावर 3 बीटा जे प्लस 6 E की पावर माइनस के बीटा जे तो friends इस तरीके से हम यहाँ पर अपने इस question को क्या करेंगे? राइट करेंगे इस option को इसके vertex के उपर और हमको उसके लिए यहाँ पर partition function calculate करना था और friends इसी type के question आते है ज्यादा सोचने की ज़रूबत नहीं है cable आपको partition function लिखना है energy distribute करना है और बहुत ही simple question होते हैं अगर आपको एक formula पता है उसी formula से सारे सारे icing model के question हो जाएएगे तो ज्यादा टेंसल नहीं लेना है आपके तैयारी करो और आपके लिए best of लगे exam आने वाला है और हाँ friend अगर आपको यह मेरा वीडियो अच्छा लगाओ तो please comment करके बताया करो आपके comment देखता हूँ like देखता हूँ तो और भी motivate होता हूँ और आपके लिए वीडियो बनाने की सोचता हूँ और अगर आप नहीं करते हो फिर भी motivation डाउन हो जाता है तो यह चीज़े हैं तो आप मेरे काम को appreciate क्या करो अगर आपको अच्छा लगता है तो forward करो share करो लोगों को और मेरे को Instagram, Facebook सब जगे लाइक कर लो जिस और आप मुझसे अपनी query भी पूछ सकते हैं तो friends मिलता है आप सबी नेक्स वीडियो में तब तक के लिए thank you, keep learning, take care, bye bye